Welcome students, in this video I'll be explaining the poem The Duck and the Kangaroo. Desired stanza पे आप जंप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में टाइम स्लॉट्स प्रोवाइडेड हैं। सिलेबस की अदर पोएम्स या फिर poetic devices देखने हैं तो उनके लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। So let's start with the first stanza of the poem. Said the duck to the kangaroo, good gracious how you hop. सबसे पहले तो हम ये बात क्लियर कर लेते हैं कि इस poem में आपको मिलेगी एक कन्वर्सेशन, एक बातचीत हो रही है डक और कंगारू के बीच में। और इस स्टेंजा की स्टार्टिंग में अभी हम देखते हैं कि डक ने कहा है कुछ कंगारू से, लिखा है ना, said the duck to the kangaroo, good gracious, कि वाओ या सुंदर, कितना ग्रेसफुल लग रहा है, प्यारा लग रहा है। How you hope, कि किस तरह से तुम हॉप कर रहे हो। हॉप क्या, कूद के चलने वाली जो मूवमेंट होती है कंगारू की, उसको बोलते हैं हॉपिंग। तो वो कह रही है कि कितना ग्रेसफुल लग रहा है जब तुम इस तरह से मूव कर रहे हो, कूदते हुए जा रहे हो। Over the fields and the water too, और तुम जो है खेतों के ऊपर, फील्ड्स खेतों के ऊपर भी कूदते हुए जा रहे हो, वाटर के ऊपर भी जा रहे हो। As if you never would stop, और इस तरह से कूदते हुए जा रहे हो जैसे कि तुम कभी नहीं रुकोगे। My life is a bore in this nasty pond, मेरी जो लाइफ है, मेरी किसकी, माई कौन है यहाँ पर, डक। डक कहती है कि मेरी जो लाइफ है वो तो बोरिंग है, इन दिस नेस्टी पॉन्ड, इस नेस्टी, नेस्टी होता है अनप्लेजेंट, जिसमें आनंद नहीं आ रहा, बेकार, कि इस पॉन्ड के अंदर मेरी लाइफ तो बहुत ही बोरिंग है। And I long to go out in the world beyond, long desire करना, इच्छा होना, और मेरी भी इच्छा है कि मैं बाहर निकलूं और इस पॉन्ड के बियॉन्ड जो वर्ल्ड है, पॉन्ड से बाहर जो वर्ल्ड है उसको देखूं, उसमें जाऊं। I wish I could hop like you, मैं तो ये इच्छा करती हूँ कि काश मैं तुम्हारी तरह से होप कर सकती, यानी कूदते हुए जो मूवमेंट है वो कर कर बाहर जा सकती इस पॉन्ड से। Said the duck to the kangaroo, और ये बातें डक कह रही है कंगारू से। यहाँ हमें क्लियरली समझ में आ रहा है कि डक जो है अपनी पॉन्ड वाली जो लाइफ है उसमें बोर हो रही है और उसका मन करता है कि अदर एनिमल्स की तरह या कंगारू की तरह वो भी बाहर घूमे, वर्ल्ड जो है इस पॉन्ड से अलावा, पॉन्ड के अलावा जो वर्ल्ड है बाहर उसको वो देखे, लेकिन because वो नहीं जा पाती तो कहीं ना कहीं वो बोरिंग जो उसको महसूस होती है वो यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है। तो poetic device देखते हैं। सबसे पहले Alliteration. अगर सेकेंड लाइन में हम आए तो लिखा है गुड ग्रेशियस, यहाँ पर जी साउंड है क्लियरली। फिर इसी लाइन में लिखा है how you hope, यहाँ पर एच साउंड भी क्लियरली नज़र आ रही है। Then refrain, refrain कहाँ होता है? जैसे कि अब कोई सॉन्ग है, एक सॉन्ग के अंदर जो लाइन बार बार रिपीट हो रही होती है, बार बार आ रही होती है, तो हम बोलते हैं ये refrain है। इस poem के अंदर भी आप बार बार देखेंगे जो said the duck to the kangaroo, ये लाइन जो है जगह जगह आपको एक सॉन्ग की तरह से मिलती रहेगी। तो यहाँ पर इस स्टेंजा के अंदर ही वो लाइन स्टार्टिंग में भी है, एंडिंग में भी है, तो refrain भी नज़र आ रहा है।
Please give me a ride on your back, said the duck to the kangaroo. अब डक जो है वो कंगारू से क्या कह रही है कि please give me a ride on your back, कि प्लीज़ मुझे अपनी कमर पे बिठाकर जो है तुम एक राइड दो, मतलब घुमाओ मुझे भी। अब ये बातें डक कह रही है तो ये इन्वर्टेड कॉमास में इसलिए हमको दी हैं, ठीक है। तो डक ये कह रही है कि मुझे वर्ल्ड जो दुनिया है वो घुमाओ, अपनी बैक पर एक राइड दो। I would sit quite still and say nothing but quack the whole of the long day through. और मैं जो है सिट क्वाइट स्टिल, एकदम स्टिल होकर बैठूंगी, मतलब हिलू डुलूंगी नहीं, आराम से बैठी रहूँगी। And say nothing but quack, और कुछ नहीं बोलूँगी, सिर्फ क्वैक करूँगी। The whole of the day long, whole of the long day through, कि पूरे दिन जो है मैं सिर्फ क्वैक ही करूँगी। क्वैक क्या होती है? जो साउंड होती है डक्स की, उसको हम क्वैक बोलते हैं। जैसे मंकीज़ की चैटर होती है, डॉग्स की बार्क होती है, कैट्स की म्यू होती है, सिमिलरली जो डक्स की साउंड होती है वो क्वैक होती है। और वो क्या कह रही है, मैं सिर्फ क्वैक करूँगी पूरा दिन, ठीक है। The whole of the long day through, पूरे के पूरे दिन जो है मैं सिर्फ आराम से बैठी रहूँगी और सिर्फ क्वैक करूँगी। And we would go to the Dee and the Jelly Bo Lee. अब टू प्लेसेस के जगहों के नाम उसने दिए हैं, कहाँ कहाँ वो जाएंगे, और हम जो हैं डी जाएंगे और जेली बोली, ये शायद दो प्लेसेस होंगी जो विजिट करना चाहती है डक, तो वो कह रही है हम यहाँ पर भी जाएंगे। Over the land and over the sea, land पर भी घूमेंगे और सी के अंदर भी हम घूमेंगे। Please take me a ride oh do. अब आप देख रहे हैं वो कितनी रिक्वेस्ट कर रही है, बार बार प्लीज़ से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्टिंग में भी प्लीज़ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ नीचे दोबारा से हमारे पास आया प्लीज़, कि वो राइड पर जाने के लिए कितनी उत्सुक है, कितनी डिज़ायर है कि वो इस नेस्टी पॉन्ड से बाहर निकले और घूमे। तो वो कह रही है कंगारू से दोबारा से कि please take me a ride, एक दोबारा से रिक्वेस्ट उसकी तरफ से नज़र आ रही है कि प्लीज़ मुझे राइड पर लेके जाओ, ओ डू प्लीज़ लेकर जाओ ना। Said the duck to the kangaroo, और ये बात कौन कह रहा है, डक कह रही है कंगारू से। तो इस स्टेंजा के अंदर हम देख रहे हैं कि वो रिक्वेस्ट कर रही है कंगारू से कि वो उसको घुमाने के लिए बाहर अपनी जो बैक है उस पर बिठा कर ले जाए। और प्लेसेस के नेम्स भी मेंशन है कि डी जे डी की तरफ वो जाएं, जेली बोली जाएं, लैंड और सी दोनों पर वो घूमें। और इसके लिए वो इसलिए भी तैयार है कि बिल्कुल वो हिलेगी भी नहीं। So she wants to go, right. अब यहाँ पर poetic devices देखते हैं। सबसे पहले तो आपको दिया Alliteration. हम थर्ड लाइन में आते हैं, लिखा है I would sit quite still and say, यहाँ सिट स्टिल एंड से, यहाँ पर एस साउंड आपको क्लियरली नज़र आ रही है, ठीक है, तो यहाँ पर Alliteration है। फिर refrain, अभी हमने फर्स्ट स्टेंजा में भी दिखा बार बार आ रहा था said the duck to the kangaroo, है ना, वहाँ पे भी दो बार आया था, अब यहाँ भी दो बार आ रहा है said the duck to the kangaroo, second line में भी और लास्ट लाइन में भी said the duck to the kangaroo. तो जैसे एक सॉन्ग की लाइन रिपीट होती रहती है बार बार, तो ये वाली लाइन इस poem में रिपीट हो जा रही है, तो यहाँ पर क्या है, refrain है। देन Repetition, देखते हैं कौन से वर्ड रिपीट हो रहे हैं आपके पास। यहाँ पर लिखा है over the land and over the sea, तो यहाँ पर ओवर द जो है ये बार बार रिपीट हो गया है, दो बार आ गया है, तो यहाँ पर Repetition भी क्लियरली नज़र आ रही है।
Said the kangaroo to the duck. अभी तक जो है duck kangaroo से कह रही थी, अब रिक्वेस्ट करिए duck ने तो देखते हैं kangaroo क्या कह रहा है। यहाँ पर क्या बोल रहा है वो, said the kangaroo to the duck, कि अब kangaroo जो है वो duck से कहता है this requires some little reflection, perhaps on the whole it might bring me luck and there seems but one objection. अब वो क्या कह रहा है कि ये जो तुमने मेरे सामने प्रस्ताव रखा है और मुझसे कहा है कि तुम्हें राइड दे दूँ, तो ये जो है this requires, ये जो है ये बात जो है इसके ऊपर ज़रूरत है सम लिटिल रिफ्लेक्शन, थोड़ा सा सोचने की, थोड़ा थॉट देने की। रिफ्लेक्शन क्या होता है, थॉट देना, सोच विचार करना। Perhaps on the whole it might bring me luck, कि हो सकता है कि शायद, परहैप्स क्या है शायद, कि अगर इसका पूरा ओवरऑल इसको देखा जाए तो हो सकता है कि ये एक अच्छा आइडिया है। Bring me luck, it might bring me luck, कि हो सकता है कि अच्छा आइडिया हो कि ऐसे घूमने जाना अच्छा रहे मेरे लिए। And there seems but one objection, लेकिन इस बात में मुझे एक ऑब्जेक्शन, एक रुकावट जो है वो नज़र आ रही है, एक प्रॉब्लम नज़र आ रही है, which is, जो कि क्या है, if you will let me speak so bold, अगर तुम मुझे खुले शब्दों में बोलने दो, मतलब क्लियरली अगर मैं तुम्हें बताना चाहूँ क्या वो प्रॉब्लम है, क्या वो ऑब्जेक्शन है। Your feet are unpleasantly wet and cold. Obviously अब जो duck है वो पूरा दिन कहाँ रहती है, वाटर में रहती है, पॉन्ड में है, क्योंकि वो तो उसके फीट जो है वो वेट भी हैं, कोल्ड भी हैं। अब वो क्या कह रहे हैं कि तुम्हारे जो फीट है ना अनप्लेजेंटली, बेकार तरह से कह सकते हो, जिसके जिससे आनंद ना आए, अनप्लेजेंट जो अच्छा नहीं लग रहा, कि इस तरह से बुरी तरह से एक तरह से वो गीले भी हैं, ठंडे भी हैं। And would probably give me the rheumatism said the kangaroo. और हो सकता है कि अगर ऐसे गीले पैर लेकर और ठंडे पैर लेकर तुम मेरी बैक पर राइड जाओगी तो हो सकता है शायद प्रोबेबली क्या हो जाए, मुझे रूमेटीज़ हो जाए। रूमेटीज़ वर्ड बन रहा है रूमेटिज्म से, क्या होता है इसमें बॉडी पेन्स होते हैं। तो kangaroo कह रहा है कि अगर तुम इस तरह से मेरी बैक पर बैठ कर जाओगी तो हो सकता है मुझे बॉडी पेन्स हो जाएँ, क्योंकि तुम्हारे जो फीट हैं वो वेट भी हैं और वो कोल्ड भी हैं। तो यहाँ पर देखिए अभी तक तो दिख रहा था हमें said the duck to the kangaroo, अब यहाँ पर हमें दिख रहा है सेड the kangaroo, starting में भी और नीचे भी सेड the kangaroo. यहाँ का refrain क्या बन रहा है, सेड the kangaroo, है ना। तो यहाँ पर भी refrain नज़र आ रहा है। इसके अलावा हम देख सकते हैं जो हमारी ये लाइन है, फिफ्थ लाइन जो है, यहाँ लिखा है स्पीक सो बोल्ड, यहाँ एस साउंड है तो यहाँ पर आप Alliteration भी मानकर चलिए, जो कि मेंशन तो नहीं है बट Alliteration यहाँ पर भी है। स्पीक सो, एस साउंड आपको क्लियरली नज़र आ रही है।
Said the duck, as I sat on the rocks I have thought over that completely. किस बारे में सोचा है duck ने अब यहाँ पर? अभी हम प्रीवियस स्टेंजा में देख के आए हैं कि kangaroo जो है उसको कुछ ऑब्जेक्शंस लग रही हैं, कुछ प्रॉब्लम्स लग रही हैं कि शायद अपने कोल्ड और वेट फीट लेकर अगर duck जो है उसके ऊपर राइड करेगी तो हो सकता है कि जो kangaroo है उसको क्या हो जाए, रूमेटीज़ हो जाए, है ना, उसकी बॉडी पेन्स हो जाए।
लेकिन अब उसके रिप्लाई में डक क्या कह रही है, as I sat on the rocks, कि जब मैं रॉक्स पर बैठी हुई थी, I have thought over that completely, मैंने उसके बारे में पूरी तरह से सोचा है। And I bought four pairs of worsted socks, और मैं क्या लेकर आई हूँ, फोर पेयर्स यानी चार जोड़े जो हैं वोस्टेड सॉक्स के लेके आई हूँ। वोस्टेड सॉक्स क्या होती है, जैसे कि इमेज में आपको नज़र आ रही है, पूरी तरह से वैसी सॉक्स नहीं है जैसी अवेलेबल होती है मार्केट में। इस पैटर्न की जो सॉक्स आती हैं, इस तरह से बुनी हुई जो सॉक्स आती हैं, these are the worsted socks. तो इस तरह की फोर पेयर्स वो अपने लिए लेके आई है, which fit my web feet neatly, जो कि मेरे वेब फीट, वेब फीट कैसे जाल जैसे से दिखने वाले पंजे, जैसे कि ये इमेज लगाई गई है, फीट आपको नज़र आ रहे होंगे वेब के जैसे, जाले जैसे नज़र आ रहे हैं। तो वो कहती है ऐसी सॉक्स मैं लेके आई हूँ जो मेरे वेब फीट को कम्प्लीटली फिट करेंगे, पूरी तरह से उन पर सफाई से आ जाएंगे। And to keep out the cold I have bought a clock, और मैंने ठंड को दूर करने के लिए, ताकि ठंड ना लगे, उसके लिए मैं क्लॉक भी लेके आई हूँ। क्लॉक ये घड़ी वाला क्लॉक नहीं है, क्लॉक क्या है, ये जो आपको ग्रीन कलर की इमेज आपको नज़र आ रही है, ठीक। वैसे तो मफलर वगैरह को भी हम क्लॉक बोल देते हैं कई बार, है ना, लेकिन जो एग्जैक्ट क्लॉक होता है वो ये होता है। ठंड से बचने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, जो ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है। And every day a cigar I'll smoke, और ठंड को दूर करने के लिए मैं क्या करूँगी, एवरी डे हर रोज़ एक स्मो सिगार भी जो है उसको भी मैं स्मोक करूँगी, ठीक है। All to follow my own dear true love of a kangaroo, और ये सब मैं किस लिए कर रही हूँ, क्योंकि जो मेरा प्यार है कंगारू के लिए उस लिए कर रही हूँ, क्योंकि वो नहीं चाहती एक तरह से कि जो कंगारू है वो बीमार हो जाए, उसको प्रॉब्लम हो या रूमेटीज़ हो जाए, तो इसलिए वो ये सब चीज़ें कर रही है। वो सॉक्स भी ले आई है, वो अपने लिए और क्या लेके आई है, वो क्लॉक भी लेकर आ गई है, सिगार भी वो स्मोक करेगी। ये सब वो कर किस लिए रही है, जो उसका प्यार है कंगारू के प्रति उसके लिए वो कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ना एक प्रॉपर रिक्वेस्ट ही दिखाई दे रही है, किसी भी तरह से वो राइड पे जाना चाहती है तो वो सब कुछ करने के लिए तैयार है, बट सिर्फ उसको क्या चाहिए कि उसको एक राइड मिल जाए कि वो उस जो नेस्टी पॉन्ड है, अनप्लेजेंट जो पॉन्ड उसको लग रहा है, उससे बाहर जो दुनिया है उसको देख सके। यहाँ पर poetic devices हम देख लेते हैं। लिखा है Alliteration. अब ये लाइन जिसमें क्लॉक वर्ड आ रहा है, क्या लिखा है, and to keep out the cold I have bought a clock, cold clock, C sound यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है, तो यहाँ Alliteration है। Then refrain, बार बार से लाइन एक ही आ रही है, said the duck said the duck, है ना, ये बार बार आ रहा है हमारे पास, तो यहाँ पर भी ये क्या है, refrain भी है। Anaphora, Anaphora क्या होता है, जब एक के बाद एक लाइंस एक ही वर्ड से स्टार्ट होती है, यानी कॉन्जिक्यूटिव लाइंस। अब यहाँ पर अगर हम देखें एंड से दो लाइंस स्टार्ट हो रही हैं एक के बाद एक, and to keep out the cold and every day, तो यहाँ पर आपको Anaphora भी क्लियरली नज़र आ रहा है। और है Enjambment. Enjambment में क्या होता है, एक ही लाइन को ब्रेक करके दिया होता है, दो या तीन लाइंस में या ज़्यादा में भी हो सकता है। अब यहाँ पर देखिए, and I bought four pairs of worsted socks which fit my web feet neatly, ये कंप्लीट एक ही लाइन है लेकिन इसको दो में ब्रेक करके दिया है। फिर लास्ट में all to follow my own dear true love of a kangaroo, है ना, यहाँ पर भी एक ही लाइन है लेकिन उसको दो में ब्रेक करके आपको दिया है।
Said the kangaroo I am ready. अब जो कुछ डक ने कहा, जो कुछ सॉल्यूशंस लेकर डक आई, उनको सुनने के बाद कंगारू ने कहा कि वो अब तैयार है। All in the moonlight pale, कि कब जाएंगे वो, जब मूनलाइट पेल, मूनलाइट पेल चांदनी जो रात होगी, या सुंदर सा जब दिन दिख रहा, रात दिख रही होती है चांद, चांद की रोशनी में। But to balance me well dear duck sit steady, लेकिन ताकि मेरा बैलेंस अच्छे से बना रहे भागने का या राइड दिलवाने का, डियर डक, तो जो प्यारी डक है, सिट स्टेडी, एक पोजीशन में ही बैठे रहना। स्टेडी होने का मतलब क्या होता है कि आप एक पोजीशन में बैठे हो, ज़्यादा बार बार अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहे हो ताकि प्रॉपर बैलेंस बना रहे। तो वो डक से क्या कह रहा है कि राइड के लिए जब वो बैठे तो बैलेंस प्रॉपर बना रहे, इसलिए वो स्टेडी होकर बैठ जाए, बार बार ना हिले। And quiet at the end of my tail, और बिल्कुल जो टेल है मेरी, जो मेरी पूंछ है, उसके बिल्कुल एंड पर वो बैठे, जैसे इमेज में लाइटली आपको दिख भी रहा है, एंड पर बैठी हुई है duck. So away they went with a hop and a bound. अब होप और बाउंड के साथ, होप क्या होता है, जो मूवमेंट है कंगारू की, बाउंड लंबे लंबे स्टेप्स के साथ जब आप भाग के जा रहे हो, ठीक, तो वो दोनों जो है अवे दे वेंट, दूर चले गए कूदते हुए और लंबे लंबे स्टेप्स लेकर, यानी कंगारू जा रहा है और डक उसकी टेल पर बैठी हुई है। And they hopped the whole world three times round, और उन दोनों ने पूरा जो वर्ल्ड है उसके तीन चक्कर लगाए। And who so happy O who, और कौन इतना खुश होगा, कौन इतना खुश होगा, as the duck and the kangaroo, जितने कि डक और कंगारू हैं। क्यों है वो हैप्पी? क्योंकि डक जो है उसे घूमने को मिल रहा है, अच्छा लग रहा है उसको घूमना, उसकी इच्छा पूरी हो रही है, ठीक। तो यहाँ पर poetic devices देखते हैं। सबसे पहले जो है दिया हुआ है Alliteration. Alliteration आपको कहाँ दिख रहा है? जैसे ये लाइन आती है बट टू बैलेंस, यहाँ बी साइंड है बट बैलेंस, इसी लाइन के एंड में आ जाइए सिट स्टेडी, एस साउंड आपको यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है, राइट। देन जो इसके बाद लाइन है so away they went with a hop and a bound, इस लाइन में देखिए वेंट विद, यहाँ डब्ल्यू साउंड है। देन उसके बाद देखा है एंड हू सो हैप्पी, यहाँ पर हु और हैप्पी, देखो देखने में तो डब्ल्यू और एच दिख रहा है, लेकिन जब हम बोल रहे हैं हु, हु भी एच साउंड आपको आ रही है या ह की साउंड आपको सुन रही है, और हैप्पी यहाँ पर भी ह की साउंड आ रही है, तो यहाँ पर भी आपको क्लियरली Alliteration है जो नज़र आ रहा है। देन कम्स refrain, क्या refrain है बार बार से, सेट द कंगारू अब यहाँ पे आया है, राइट। पहले सेट द डक हो रहा था, देन सेट द कंगारू, तो ये तो एक तरह से refrain चले ही जा रहा है। देन कम्स anaphora. Anaphora में क्या होता है, सेम वर्ड से स्टार्ट हो रही होती हैं एक के बाद एक लाइंस। तो यहाँ पर देखिए एंड से दो लाइंस स्टार्ट हो रही हैं, and they hoped and who so happy, तो यहाँ पर एंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। देन कम्स Repetition, तो ये वाली जो लाइन आपको दे रखी है and who so happy O who, यहाँ पर जो हु वर्ड है इसकी Repetition आपको दिखाई दे रही है। तो फाइनली हम देखते हैं कि जो डक है उसको उस नेस्टी पॉन्ड से बाहर निकलकर दुनिया देखने का मौका मिला with the help of kangaroo. और ये पॉसिबल कैसे हुआ? जब उसने एक पोलाइट रिक्वेस्ट करी।
अच्छे से रिक्वेस्ट करी। उसने उसके बारे में भी सोचा कि वो बीमार ना हो जाए, तो इसलिए भी उसने अरेंजमेंट्स करे, सोल्यूशन इस तरह का निकाला। सिर्फ ये नहीं था कि हाँ उसने राइड पे जाना है तो सिर्फ अपने बारे में सोच रही है। तो अपने पोलाइटनेस के कारण, एक अच्छे बिहेवियर के कारण वो मना पाई कंगारू को कि वो उसको राइड दिला सके, और इसी के द्वारा क्या हुआ, उसको भी जो पॉन्ड से बाहर निकल के घूमने का मौका मिला। So this was all about this poem.